नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Vaibhava1। shiv puja से जुड़ी हुई कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही आवश्यक बातें जो हर एक शिव भक्त को, हर एक शिव के उपासक को जरूर जानना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार शिव की उपासना करके जीवन से भय, संकट, परेशानियों को दूर करने के लिए प्रदोष की तिथि, सोमवार का दिन जो है ये बहुत ही विशेष काल होते हैं। धार्मिक मान्यता है कि इस दौरान शिव भक्ति में किए गए शिव स्तोत्र, मंत्र या पूजा विधान शुभ और मनचाहे फल जातक को देते हैं। इन, इन विशेष मुहूर्त में, इन विशेष घड़ियों में शिव भक्ति के लिए शिव मंत्रों का जाप आसान और प्रभावी माना जाता है, किंतु मंत्र जाप के लिए भक्ति और आस्था में डूबा भक्त कुछ छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखे तो उसकी मनोकामना शीघ्र ही पूरी हो सकती है। तो ऐसी ही बातें जानना, तीन बहुत ही प्रमुख बातें शिव मंत्र जाप के लिए जानना हर साधक के लिए, हर जातक के लिए, हर शिव भक्त के लिए बहुत आवश्यक है। पहली बात क्या है कि मंत्र जाप शुरू करने से पहले, मंत्र जाप आरंभ करने से पहले भगवान की मूर्ति, भगवान भोलेनाथ की मूर्ति या शिवलिंग पर बिल्वपत्र चढ़ा करके, जल की धारा समर्पित करके, उनको प्रणाम करके, उनसे आज्ञा लेकर के ही आपको मंत्र जाप आरंभ करना चाहिए। दूसरी बात यह कि मंत्र जाप उत्तर या पूर्व दिशा की ओर मुख करके आपको करना चाहिए और अगर उत्तर पूर्व में बैठ करके उत्तर पूर्व की तरफ आप मुख करके करते हैं तो उसका और अच्छा फायदा मिलता है। शिव मंत्र के जाप रुद्राक्ष की माला से ही करने चाहिए। ये कामना सिद्धि के लिए बहुत ही शुभ और बहुत ज़्यादा प्रभावशाली चमत्कारी ये माना जाता है। तो ये तीन प्रमुख बातें हैं जो किसी भी शिव भक्त को ज़रूर जानना चाहिए। जो भी भगवान शिव की आस्था रखता है, भगवान शिव की पूजा करने का भाव मन में रखता है, तो ये बातें जान करके इन नियमों का पालन करते हुए अगर आप पूजा आराधना करेंगे तो आपको आपकी साधना का फल बहुत जल्दी ही प्राप्त हो सकता है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें, ज्ञान की बातें जो आपको मेरे YouTube channel से प्राप्त होती हैं वो निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो। मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल vaibhava1। जय महाकाल, हर हर महादेव।